हाय फ्रेंड्स, मैं ParvinderKhari. फ्रेंड्स, आज की हमारी गेम जिनकी वीडियो रिकमेंडेशन है उनकी आईडी है फर्स्ट किंग गेमर। फ्रेंड्स, उन्होंने मुझसे वर्ल्ड चैंपियनशिप सन 2000 में जो खेली गई थी उसकी किसी एक गेम के ऊपर वीडियो बनाने के लिए कहा था, कास्परोव वर्सेस Kramnik. तो मैंने जो गेम सेलेक्ट किया फ्रेंड्स वो टेंथ राउंड की है, Vladimir Kramnik वर्सेस Kasparov. और इस गेम के दौरान इन दोनों खिलाड़ियों की रेटिंग थी, व्लादिमीर की रेटिंग थी 2770, वहीं Kasparov की रेटिंग 2849, बहुत बड़ी रेटिंग है। तो चलिए शुरू करता हूँ डायरेक्टली। व्लादिमीर ने यहाँ डी फोर के साथ शुरू किया, नाइट एफ सिक्स यहाँ Kasparov ने खेला, देन हुआ c four E six, knight c three, bishop b four, Nimzo Indian defence, then हुआ E three castle by black, then bishop आया डी थ्री स्क्वायर पर डी फाइव, तो knight F three from white, C five, और यहाँ कुछ ना कुछ कनेक्शंस करने होंगे, लेकिन Vladimir Kramnik ने कैसल किया, C takes d four, E takes d four, D takes c four, then हुआ bishop takes c four, b six, bishop आया जी फाइव स्क्वायर पर, कुछ देर के लिए टेम्परेरीली नाइट पिन हुआ है, लेकिन बिशप बी सेवन, और यहाँ कह सकते हैं कि व्हाइट की क्वीन भी नाइट की डिफेंस में लगी रहेगी फिलहाल। Rook E one, then knight at B goes to D seven, rook C one, then हुआ rook C eight from black, queen गई डी थ्री स्क्वायर पर। फ्रेंड्स, क्वीन के डी थ्री स्क्वायर पर जाने के बाद मेरे ख्याल से ब्लैक के पास एक ही ऑप्शन बहुत अच्छी थी, Kasparov यहाँ इस बिशप से नाइट को ले सकते थे। प्रॉब्लम क्या हुई, अगर बिशप टेक सी थ्री होता that would be better, B takes C three होता और फर्दर ये गेम आगे एक गेम प्लान के साथ बढ़ सकती थी, लेकिन बिशप ई सेवन स्क्वायर पर जाने के बाद यहाँ प्रॉब्लम्स बढ़ गई है। प्रॉब्लम्स यहाँ आप इस बिशप के साथ देखिए, रुक का ऑलरेडी अटैक जा रहा है यहाँ पर, बस यहाँ पर इस पॉन की प्रॉब्लम है। वो प्रॉब्लम यहाँ Vladimir Kramnik ने सॉल्व की। पहले उन्होंने यहाँ किया bishop takes F six, knight takes F six होने के बाद उन्होंने किया यहाँ sacrifice, bishop takes C six, अपना बिशप के बदले में दो पॉन्स मिले, F takes C six, queen takes C six with check, king जब एच एट स्क्वायर पर हटा उसके बाद यहाँ मेटल इलेक्शन कंप्लीट हुआ, क्वीन टेक्स सी सेवन, दो पॉन्स बिशप के बदले में बिशप, लेकिन बिशप टेक्स सी थ्री यहाँ Kasparov को अपना फायदा है। जी टेक्स एफ थ्री होने के बाद पॉन्स डबल हो चुके हैं एफ फाइल में, और क्वीन टेक्स डी फोर होने के बाद एक पॉन उन्होंने वापस भी ले लिया है। देन अब यहाँ क्वीन टेक्स ए सेवन मेरे ख्याल से खास ऑप्शन है नहीं, उन्होंने यहाँ नाइट बी फाइव के ऑप्शन को चुना, ये बेटर है। नाइट बी फाइव क्यों बेटर हो जाती है, पहले तो सबसे यहाँ क्वीन पर अटैक बन रहा है, उसके बाद नाइट के जाने के स्क्वायर्स बहुत इंटरेस्टिंग है, अगर आप यहाँ देख सकते हैं तो। वेल, फिलहाल ब्लैक का मूव है तो ब्लैक के लिए बेस्ट जो ऑप्शन है वो क्वीन को डी टू स्क्वायर पर ले जाने की है। क्यों? क्योंकि यहाँ थोड़ी देर में जरूर रुक एक्शंस होने ही होने हैं। रुक टेक सी एट होने के बाद अब व्हाइट थोड़ा सा डिफेंसिव साइड पर आ सकता है। वेल, चलिए वो एक अलग पॉसिबिलिटी थी, लेकिन यहाँ queen takes B two, queen गई सेकंड रैंक में, लेकिन रुक टेक सी एट, दूसरा रुक फिलहाल कोई प्रॉब्लम नहीं है। रुक टेक सी एट होने के बाद अब ए सेवन पॉन को लेने का तो कोई तुक बनता नहीं है, ऑब्वियस मूव बनता है नाइट के डी सिक्स स्क्वायर पर आने का, रुक पर अटैक बना तो ये रुक गया बी एट स्क्वायर पर। शायद इतना अच्छा मूव नहीं है क्योंकि knight F seven check, king पहुंचा एच एट स्क्वायर पर। अगर मैं देखूं एग्जैक्टली कोई थ्रेट नजर नहीं आती, क्वीन नाइट का कॉम्बिनेशन अभी कोई बहुत अच्छी चेकमेट नहीं कर पाएगा। वेल, क्वीन गई ई सिक्स स्क्वायर पर और यहाँ डिस्कवर्ड चेक की थ्रेट है, तो क्या किया जाए?
रुक को डी एट स्क्वायर पर लाना वो भी अपने आप में प्रॉब्लमेटिक हो सकता है क्योंकि डिस्कवर्ड चेक है। इनफैक्ट मैं कहूँगा यहाँ डबल चेक हो जाएगा, डबल चेक होने के बाद वो फोर्सफुली चेकमेट तक ही गेम पहुँच जाएगी। तो क्या किया जाए, एच पॉन पुश शायद एक अच्छी ऑप्शन हो सकती थी, करना चाहिए था मेरे ख्याल से, क्योंकि डिस्कवर्ड चेक आ रही है तो ले लेनी चाहिए थी, किंग एच एट स्क्वायर पर चला जाता। उसके बाद गेम को चेकमेट तक पहुंचाना आई डोंट थिंक बहुत बड़ी प्रॉब्लम ही होती यहाँ से। वेल, यहाँ से रुक आया एफ एट स्क्वायर पर, रुक एफ एट स्क्वायर पर आने के बाद हुआ नाइट डी एट चेक और किंग यहाँ से गया एच एट स्क्वायर पर। और friends can you believe it, यहाँ ऐसा लगता था कि अभी तक ये गेम लगभग ओपनिंग कंप्लीट हुई है, मिडिल गेम स्टार्ट हो चुकी है, लेकिन all of a sudden resignation आया garry Kasparov का, जैसे ही vladmir Kramnik ने अपनी क्वीन को ई सेवन स्क्वायर पर प्लेस किया। क्यों रेजिग्नेशन आया है? Very interesting move. सबसे पहली प्रॉब्लम है कि ये चेकमेट जो अगले कुछ मूव्स में माइट भी आ सकती है, उससे किस तरह से बचा जाए। जैसे कि मान लेते हैं कि ब्लैक अगर रुक को ई एट स्क्वायर पर लाकर क्वीन पर अटैक बनाने की कोशिश करेगा तो queen takes E eight, direct rook को ही ले लो, knight takes E eight, rook takes E eight check और यहाँ M eight. Back rank checkmate का तो खतरा है जो सिर पर मंडरा रहा है, तो ब्लैक के लिए फोर्स हो जाता है रुक टेक्स डी एट के ऑप्शन को ऑप्ट करना। नाइट को एलिमिनेट करोगे ये बहुत डेंजरस हो चुका है। Queen takes D eight with check, then knight मान लो इस चेक से बचने के लिए जी एट स्क्वायर पर ही आएगा। दिखने में ऐसा लगता है कि ब्लैक इस प्रॉब्लम को मैनेज कर सकता है। अगला थ्रेट क्या है? अगली थ्रेट है यहाँ रुक को एट्थ रैंक में ले जाकर चेकमेट करने की, वो नहीं होने वाली है क्योंकि यहाँ ब्लैक का किंग पहले तो इस ए टू पॉन को लेकर नाइट पर डिफेंस हो सकता है, पहली बात तो ये। दूसरा, वो यहाँ अपनी क्वीन से चेक दे सकता है, जैसे ही White का रुक फर्स्ट रैंक से हटेगा क्वीन से चेक आएगी और रिपीटेड चेक्स के बाद ये गेम ड्रॉ कराने की पॉसिबिलिटी पूरी तरह से ब्लैक के पास होगी। तो यहाँ पर व्लादिमीर को बहुत सोच समझ कर, मतलब ईजी मूव है, क्वीन डी फाइव, ना तो ए टू पॉन लिया जा सकता है ना ही इस नाइट की प्रॉब्लम से बचा जा सकता है। देन एच सिक्स, एक लेफ्ट खोलना पड़ेगा, अपने एस्केपिंग स्क्वायर खोलने पड़ेंगे ब्लैक के किंग के लिए। Queen F seven, then knight F six. दिखने में लगता है ऑल इज वेल, लेकिन ऐसा है नहीं। बस यहाँ इस गेम को जीतने के लिए गैरी vladmir Kramnik को क्वीन एक्सचेंज कंप्लीट होगी और वो इस पूरे सीक्वेंस में क्वीन एक्सचेंज आराम से कंप्लीट होती हुई नजर आ रही है। क्यों आ रही है? एच फोर यहाँ White चल सकता है क्योंकि White का ये रुक ऑब्वियस है सेवंथ रैंक में जाने के लिए बिल्कुल तैयार है, जो चेकमेट करनी ही करनी है जिसको। उसके बाद बस ये जो क्वीन की रिपीटेड चेक्स है उससे यहाँ पर White को बचना है, तो इसीलिए एच वन आगे पुश किया गया। किंग एच सेवन स्क्वायर पर जाएगा, देन रुक ई सेवन, यही होना है। लेकिन अब ब्लैक फोर्सफुली क्वीन एक्सचेंज करा ले, करानी पड़ेंगी। क्वीन बी वन चेक होगा, king G two, then queen G six check, queen takes G six, king takes G six, then rook takes A seven. ये पूरा फोर्सफुल सीक्वेंस है, बस क्वीन एक्सचेंज होंगी और vladmir Kramnik अपर हैंड पर होंगे, तो इसी कारण से यहाँ पर garry Kasparov ने रिजाइन कर दिया। फ्रेंड्स, मुझे उम्मीद है आप सभी लोगों को भी ये गेम जरूर पसंद आई होगी। तो आप लोग इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस यूट्यूब चैनल Chess Guru को प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करें। आपके कमेंट्स का मुझे बेहद इंतजार रहेगा। Thank you for watching and bye for now.